अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बर्टन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर बेल बर्टन पर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आप उसे देख सकें हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जा रहे हूं वन पीस विद नेट कटिंग और स्टिचिंग यह हमारा ड्रेस इस प्रकार बनेगी इसमें नेट सब जगह आएगा लेकिन स्लीफ में और वेस्ट पार्ट में केवल नेट होगा और मेन फैब्रिक महां से हड़ जाएगी तो उसके लिए यह मेरी मेजर्मेंट है मैं साथ साथ ड्राफ्टिंग करते हुए मेजर्मेंट आपको बताती रहूंगी सबसे पहले है मैरी टोटल लेंद 54 इंच उसमें मैं 3 इंच प्लस करके एक मार्क लगाती हूँ उसके लिए पहले मैंने इस मेन फैब्रिक को 4 लेयर् रखा है पहले लेंथ में और फिर विर्थ में तो एक तरफ से इंची टेप को रख करके 54 प्लस 3 57 इंच का मार्क देंगे और इस मार्क को स्ट्रेट करेंगे उसके बाद हम अपनी सारी लेंथ की मार्किंग करेंगे सबसे पहले शूर्डर लेंथ 7 इंच उसके बाद विस्ट लेंथ 13 इंड अफ है तो हाफ इंच एक्स्टरा 14 इंच उसके बाद hip length 20 plus half 20 and a half inch और bottom length हमारी fabric के साथ ही हो गई है अब हम width wise इसकी drafting करेंगे सबसे पहले shoulder to shoulder width का half plus half inch जो है 12 का half 6 plus half inch 6 and a half inch और यहां पर भी हम 6 and a half inch लेंगे shoulder length पे half inch काम जैसे हम कमीज की drafting करते हैं वैसे ही इसकी drafting कर लेंगे फिर यहां से हम chest का 1 by 4 plus 2 inch लेंगे chest है हमारी 32 inch उसका 1 by 4 हो जाएगा 8 plus 2 आ जाएगा 10 inch उसके बाद waist बे waist का 1 by 4 plus 2 inch waist है हमारे 28 उसका 1 by 4 हो जाएगा 7 plus 2 9 inch दोनों marks को हम parallel manner में मिला देंगे और अब hip line पे hip का 1 by 4 plus 1 and a half inch hip है हमारे 36 उसका 1 by 4 हो जाएगा 9 plus 1 and a half हो जाएगा 10 and a half inch इसको हम इसको हम इस पर का round shape देखते वे मिलाएगे और अब हम bottom का half plus 1 inch का एक mark लगाएगे bottom का half है हमारा 20 inch plus half inch हो जाएगा 20 and a half inch यह पूरा है तो अब मैं किस point को ऐसे यहां तक उपर से हम लगभग 3 या 3 and a half inch का एक mark देंगे और उस point तक इसको मिला देंगे क्योंकि यहां पर हमें हलका सा कर्विंग देना है उसके बाद हम यहां से हमारी टोटल लेंथी 57 तो हम यहां से वहां तक भी 57 इंच या उसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक मार्क देंगे और इसका हाफ लेकर के कर्व शेप देंगे 20 and a half इसको हम इस प्रकार अब हम आम की कर्विंग करेंगे फ्रंट आम की डीप करवे और नेक विर्थ के हाफ पे एक मार्क लगा करके शोल्डर लाइन गिराएंगे नेक विर्थ का हाफ है हमारा 2.75 और यहां से लगबग हाफ इंच लेकर के ऐसी ही शोल्डर लाइन को हम पिरादेंगे अब इसकी कटिंग यहां से ऐसे पहले आउटर साइड की और टोटल वहां से कर्व की कटिंग करतें यह कटिंग करने के बाद अब हम इस नेट को भी फोर पीसिस में अजेस्ट करेंगे और उसकी उपर इस फैब्रिक को रख करके उसकी भी कटिंग करेंगे पहले उसकी बाद हम फ्रंट आम की डीप कर विंग की कटिंग करेंगे झाल झाल कर्टि करने के बाद अब हम टॉप से अपनी वेस्ट लेंथ प्लस हाफ इंच का एक मार्क लगाएंगे और इस लाइन को हम इस प्रकार आगे टोटल इसमें लगा लेंगे उसके बाद हमारी लोवेस्ट है सिक्स्टीन एंड हाफ इंच तो हम सिक्स्टीन इंच पर एक मार्क लगाएंगे और उस लाइन को भी हम इस प्रकार एक पैरलर लाइन बनाएंगे और मीन फैब्रिक से ये दोनों लाइने हम कट कर देंगे अब हम का इसमें से एक पीस निकालेंगे और अपनी फ्रंट इसकी कटिंग कर देंगे और ईसा ही हम नेट वाले फैब्रिक से एक पीस नीकाल करके उसके भी फ्रंट्स' आम की कटिंग कर देंगे यह हुए हमारी वन पीस ड्रेस की कटिंग इस नेट वाले फैब्रिक से हम स्लीव कटिंग कर लेंगी जो मैंने आपको पहले ही बता रखी है उसकी बाद हम इस बोड़ाइस पीस को ऐसे रख करके एक लाइन ड्रॉ करेंगी और उससे हाफ इंच अबव की दूसरी लाइन भी ड्रॉ करेंगे तो यह हमारी वेस्ट लेंथ के बराबर लाइन आ जाएगी अब हम इस परकार इसको स्टिच करेंगे यह हमारा राइट पीस है और यह हमारा रॉंग साइड है इस लाइन जो हमारी थाटीन एड़ हाफ इंच वाली लाइन इसे पर हम इस परकार इसको रख करके simple straight stitching कर देंगे और उसके बाद इसको stitching करने के बाद इस परकार fold कर देंगे तो ये हमारी ऐसे lining लग जाएगी इसी परकार ये bottom में हम उपर से 16 and a half यानि कि जहां हमारी low width है वहाँ पर एक mark लगाएंगे और इसको भी इसी परकार ऐसे fold करकी यहाँ से इस mark से stitching करेंगे और इसको बाद में right side में इस परकार fold कर देंगे तो इस side हमारा ये right side आना चाहिए और fabric का right और net का wrong आपस में मिलना चाहिए waist part में इस परकार fabric को stitch करने के बाद अब हम cut stitch द्वारा बागी की fabric को net के साथ stitch करेंगी और उसकी बाद मैं इसकी next बना लूँगी जो simple round neck है जो मैंने आपने को पहले भी बता रखा है ये complete करने के बाद मैं next proceed करने अब हम इसको wrong side में लेके जाएंगे और अपनी measurement के अनुसार दुबारा से एक बार और ड्राफ्टिंग करके टैप्पिंग करेंगे और फिर इसकी fitting की stitching कर देंगे उसके लिए हम थोड़ी धूर तक चारों फैब्रिक्स को इकटे से रेंगे अगे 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 बाद हम net fabric को separate और जो यह main fabric है हमारा इसको separately सिलेंगे यह भी मैंने आपको पहले ही बता रखा है तो मैं fitting की stitching करने के बाद इसमें बाजू जोइन कर दूगी और bottom से fold करके इसकी एक pick आपको upload कर दूगी अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो like करें अगर आप इस channel पे नए हैं तो subscribe करें next video में मैं आपको एक नए cutting या एक नए stitching आसान तरीके से समझाओंगी धन्यवाद ॽ।